छत्तीसगढ़ में बजट पेश होने के बाद Deputy CM Vijay Sharma ने News18 से खास बातचीत की। उन्होंने बजट को ऐतिहासिक बताया और क्या कुछ आखिर उन्होंने कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
तो आज बजट आ गया छत्तीसगढ़ सरकार का पहला। हमारे साथ गृह मंत्री और Deputy CM Vijay Sharma जी हैं। विजय जी, कैसे इस बजट को आप देख रहे हैं, खास तौर पर अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड?
गृह विभाग से संदर्भित बजट में कहें तो पिछले बजट के बदल के बदले ये 16 प्रतिशत अधिक इस बजट में प्रावधान किया गया है। इसमें नए नियुक्तियों का भी विषय है, नक्सल क्षेत्रों में नए अभियानों के लिए नए प्रावधान हैं और विशेष रूप से आप कहेंगे तो ऑटोमाइजेशन के लिए भी 200 करोड़ से भी अधिक की अधिक का प्रावधान रखा गया है। कुल मिलाकर गृह विभाग के लिए या आप कहें तो लगभग डबल हुआ बजट है वो पंचायत और समाज कल्याण का है, तो उसमें भी पंचायत और ग्रामीण विकास का है, उसमें भी आप देखेंगे तो प्रधानमंत्री आवास के लिए पूरे 18 लाख आवास के लिए प्रावधान किया गया है। सभी विषयों को इस बजट में छुआ गया है। इस बजट में विशेष रूप से यह है कि बजट को एक साल के पैसे का लेखा जोखा नहीं माना गया है, इसको विजन माना गया है। इसको ये माना गया है कि आगामी आने वाले वर्षों में छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ कैसे उन्नति के मार्ग पर प्रशस्त हो, ये मानकर इस बजट को लाया गया है।
महिलाओं के लिए भी काफ़ी सुरक्षा पे ध्यान रखा गया और बॉर्डर इलाकों में थाने खोलने की बात की।
हाँ हाँ, थाने, नए थाने खुलने के हैं, नए साइबर थाने खुलने के हैं, महिला थाने खुलने के हैं, ऐसे बहुत सारे प्रावधान हैं इसमें।
कैमरामैन इमरान के साथ अभिषेक शुक्ल, News18 Chhattisgarh.
छत्तीसगढ़ की जनता के लिए साय सरकार ने बजट पेश किया। बजट को लेकर प्रदेश के व्यापारियों में भारी खुशी है। वहीं वित्त मंत्री op चौधरी ने विधानसभा में बजट पेश किया, जिसके बाद व्यापारियों ने अपनी प्रतिक्रियाएं भी दी।
बात इलेक्शन की हो या फिर बजट की, निगाहें हैं News18 पर। और अभी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तमाम पदाधिकारी हैं और इसके साथ ही चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट भी हमारे बीच मौजूद हैं। छत्तीसगढ़ का बजट आज जारी हो गया है, किस तरह का बजट है और सबसे खास बात यह है कि इस समय के बजट पर व्यापारी वर्ग ने एक बड़ा सुझाव जो दिया था उस सुझाव को अमल भी किया गया है। किस तरह का ये बजट है, कितना लाभकारी है छत्तीसगढ़ के लिहाज से, व्यापार के लिहाज से और आर्थिक अर्थव्यवस्था के हिसाब से, हम बात करेंगे अमर परवानी जी से, बताएंगे कैसा बजट है ये पूरा।
देखिए, काफ़ी संतुलित बजट है और उन्होंने इस बजट को पूरे पाँच साल के विजन के हिसाब से लिया है, क्योंकि ये सरकार के लिए ये पहला बजट है, तो उन्होंने पाँच साल में क्या करना चाहते हैं उसको उन्होंने रखा है। और कुछ ही दिन पूर्व बजट के प्री बजट मीटिंग में चौधरी साहब खुद आए थे यहाँ पे और उनको प्रदेश के पूरे व्यापारी संगठन के, रायपुर के व्यापारी संगठन के और हम लोगों ने जो लिखित सुझाव उस दिन दिया था और अपनी बात को जो उनके सामने रखी थी, उसमें उन्होंने काफ़ी चीज़ों को उठाया। और हम लोगों ने उनसे बोला था कि आप कोई टैक्स वगैरह वृद्धि नहीं करेंगे और इसी बिजनेस से बढ़ेगा, तो उन्होंने कोई टैक्स वृद्धि भी नहीं की है। हम उनका आभार जताते हैं।
क्या कहेंगे आप, जिस तरह से op चौधरी जी से उम्मीद था, क्या वो बजट ठीक ठाक आया है?
बहुत ही संतुलित और अच्छा बजट आया है। स्वास्थ्य, शिक्षा और प्रत्येक छोटे से छोटा, कहने का मतलब निर्धन व्यक्ति से लेके और उद्योगपति तक के लिए सारी व्यवस्थाओं को उन्होंने अमल करते हुए, रखते हुए उन्होंने ये बजट बनाया है। हम इसका भरपूर स्वागत करते हैं।
युवाओं के लिए आईटी सेक्टर के लिए भी बात कही गई है।
हमने एक सुझाव दिया था आईटी सेक्टर के लिए, जिसको माननीय वित्त मंत्री जी और वर्तमान सरकार सरकार ने माना है और दुर्ग भिलाई में एक आईटी सेक्टर की घोषणा की गई है। बहुत ही जल्द आईटी सेक्टर आएगा। टीसीएस, विप्रो, इस टाइप की जो बड़ी कंपनी है उसको उन लोग लाएंगे। इससे जो एजुकेशनल हब है भिलाई दुर्ग में, हम देखते हैं इंजीनियर्स पढ़ लिख के निकल रहे हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और बहुत ही अच्छा है, हम इसका स्वागत करते हैं।
कैमरा पर्सन एम नवीन के साथ युगल तिवारी, News18 रायपुर, छत्तीसगढ़।
cm vishnu deo sai आज मुंगेली जिले के झलियापुर दौरे पर रहे, जहां श्री शिव महापुराण यज्ञ में वो शामिल हुए और पूजा अर्चना कर प्रदेश की खुशहाली की कामना की। वहीं मुख्यमंत्री विष्णुदेव के साथ डिप्टी सीएम अरुण साव, खाद्य मंत्री दयाल दास बघेल, विधायक पन्नूलाल मोहले भी शिव महापुराण में शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने आज पेश हुए बजट को ऐतिहासिक बजट बताते हुए कहा कि इस बजट में सबके लिए प्रावधान किया गया है।
ये कथा, ये यज्ञ पूरे क्षेत्र के खुशहाली के लिए हो रहा है और आज छत्तीसगढ़ में हमारी सरकार का पहला बजट प्रस्तुत हुआ है, पास हुआ है, प्रस्तुत हुआ है और ऐतिहासिक बजट है। एक लाख सैंतालीस हजार करोड़ का ये बजट है और ये बजट में पूरे छत्तीसगढ़ के चहुमुखी विकास को ध्यान दिया गया है।